Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Vidya Mandir. और अगर आप मेरी क्लास पहली बार अटेंड कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो आज क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय स्थान सिद्धांत जिन स्थान सिद्धांतों पर आधारित है वो क्या है, ठीक है। क्या कह रहा है, the principle on which the central play place theory is based on. तो जो केंद्रीय स्थान सिद्धांत है वो किस सिद्धांत पर आधारित है, तो ये किस पर आधारित है, तो ये है range of good, range of good and threshold, ठीक है। क्या कह रहा है, जो केंद्रीय स्थान सिद्धांत है वो सिद्धांत जिस सिद्धांतों पर आधारित है वो फर्स्ट है रेंज ऑफ गुड यानी कि सेवा की दूरी, एंड सेकंड है थ्रेशोल्ड यानी कि दहलीज, ठीक है। तो केंद्रीय सिद्धांत जो केंद्रीय स्थान सिद्धांत जो है द सेंट्रल प्लेस थ्योरी, ये कब आया था, तो ये 1933 में आया था, ये नोट कर लेना। और ये किन सिद्धांतों पर आधारित है, तो ये है फर्स्ट है रेंज ऑफ गुड यानी कि सेवा की दूरी, एंड सेकंड है थ्रेशोल्ड, ठीक है, यानी कि दहलीज। तो केंद्रीय सिद्धांत, केंद्रीय स्थान सिद्धांत द सेंट्रल प्लेस थ्योरी सेवा की दूरी और दहलीज सिद्धांतों पर आधारित है। नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, कौन सा कथन सेंट्रल प्लेस मॉडल के अनुसार दहलीज को सही ढंग से दर्शाता है। जैसे कि अभी फर्स्ट क्वेश्चन में आपने पढ़ा कि केंद्र द सेंट्रल प्लेस थ्योरी का जो सिद्धांत किस पर आधारित, तो वो दहलीज पर आया था। सेकंड उसका फर्स्ट है सेवा की दूरी, सेकंड है दहलीज। तो अभी पूछ रहे हैं जो सेंट्रल प्लेस थ्योरी जो मॉडल है उसके अनुसार दहलीज को सही ढंग से दर्शाता है, तो दहलीज को क्या सही ढंग से दर्शाता है ये बताना है। Which one of the following statements correctly depicts the threshold according to central place model, ठीक है, यानी कि CPM या CPT भी कह सकते हैं, सेंट्रल प्लेस थ्योरी। तो ये किस, तो इसमें सेंट्रल प्लेस थ्योरी यानी कि मॉडल के अनुसार जो दहलीज है उसको सही ढंग से दर्शाता है। तो क्या दर्शाता है, तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर है minimum number of people needed to support support a service, ठीक है। क्या कह रहा है, किसी सेवा का समर्थन करने के लिए आवश्यक न्यूनतम संख्या में लोग। दहलीज को क्या दर्शाता है कि किसी सेवा का समर्थन करने के लिए, ठीक है, किसी सेवा का समर्थन करने के लिए आवश्यक न्यूनतम लोग, ठीक है, उसमें न्यूनतम लोग होने चाहिए। Minimum number of people needed to support a service, okay, ये इसका करेक्ट आंसर है, नोट कर लेना। हाँ जी, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी आ, क्या कह रहा है कि किसका उच्चतम दहलीज उच्चतम श्रेणी का केंद्रीय स्थान कार्य है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन कनेक्ट है, सेंट्रल प्लेस थ्योरी के ही है, नोट कर लेना। क्या कह रहा है कि किस किसका उच्चतम दहलीज उच्चतम श्रेणी का केंद्रीय स्थान कार्य है। Which among the following has the highest threshold highest range central place function. तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है न्यू न्यूरोसर्जरी कॉम्प्लेक्स, यानी कि न्यूरो न्यूरोसर्जरी कॉम्प्लेक्स जो है, तो जो न्यू न्यूरो सर्जरी कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, न्यूरो सर्जरी कॉम्प्लेक्स ये क्या है? ये उच्चतम दहलीज का उच्चतम श्रेणी का केंद्रीय स्थान है, केंद्रीय स्थान कार्य है, ठीक है, नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिस्टोलर के अनुसार एक केंद्रीय स्थान है। क्या कह रहा है? According to Christaller a central place is, ठीक है, क्या कह रहा है कि क्रिस्टोलर के अनुसार एक केंद्रीय स्थान है। According to Christaller a central place is, तो वो क्या है? ए सेंट्रल प्लेस इज क्या है? तो a central place is a settlement which provides one or more service for the population living around it, ठीक है। क्या कह रहा है कि केंद्रीय स्थान एक ऐसी बस्ती है। क्या है केंद्रीय स्थान? केंद्रीय स्थान एक ऐसी बस्ती है जो अपने आसपास रहने वाली आबादी के लिए एक या अधिक सेवाएं प्रदान करती है। क्या कह रहा है कि जो क्रिस्टोलर के अनुसार एक केंद्रीय स्थान है, ये सेंट्रल प्लेस है, वो क्या है? तो केंद्रीय स्थान एक ऐसी बस्ती है जो कि अपने आसपास रहने वाली आबादी के लिए, लोगों के लिए एक या एक से अधिक सेवाएं प्रदान करती है, उसे हम ए सेंट्रल प्लेस कहते हैं, ठीक है, एक केंद्रीय स्थान कहते हैं। ये क्रिस्टोलर के अनुसार, ओके, नोट कर लेना। हाँ जी, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है? लंबरिंग श्रेणी में आता है। क्या कह रहा है? Lumbering falls in the category of. तो लंबरिंग कौन सी श्रेणी में आता है? तो जो लंबरिंग है वो प्राइमरी एक्टिविटीज में आता है, यानी कि प्राथमिक गतिविधियां में। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य उत्पादन का सबसे बड़ा भाग कहाँ से प्राप्त होता है? क्या कह रहा है, जो मत्स्य उत्पादन है उसका जो सबसे बड़ा भाग है वो कहाँ से प्राप्त होता है? The greatest share of fishers fishers comes from. तो जो मत्स्य उत्पादन का सबसे बड़ा भाग है वो कहाँ से प्राप्त होता है? तो वो होता है हमें कॉन्टिनेंटल स्लेव्स से, यानी कि महाद्वीपीय जलमग्न तट। जो कॉन्टिनेंटल स्लेव्स है यानी कि महाद्वीपीय जलमग्न तट, वहाँ से हमें मत्स्य उत्पादन का सबसे बड़ा भाग प्राप्त होता है। नोट कर लेना। हाँ जी, द नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो क्वेश्चन क्या है? लंकाशायर सूती वस्त्र उद्योग का स्थान किन अनुकूलक अनुकूल कारकों के कारण है? ठीक है, क्या कह रहा है, जो लंकाशायर सूती वस्त्र है, लंकाशायर सूती वस्त्र उद्योग का स्थान है वो किन अनुकूल कारकों के कारण है, यानी कि वहाँ क्या फैक्टर पाए जाते हैं जिसके कारण लंकाशायर सूती वस्त्र उद्योग वहाँ है। ठीक है, वहाँ का स्थान जो है अनुकूल कारकों के कारण है। तो क्या फैक्टर है वहाँ के? Location of Lancashire cotton textile industry out owes to the following favourable factors. तो क्या फेवरेबल फैक्टर्स है वहाँ पर? तो वहाँ है humid climate and soft water, ठीक है। फर्स्ट तो ये है humid climate and soft water, यानी कि आर्द्र जलवायु और शीतल जल, ठीक है। एक तो ये फैक्टर है वहाँ का कि आर्द्र, वहाँ की जो जलवायु है वो आर्द्र है और वो शीतल जल है। देन सेकंड है एबडेंट कोल अवेलेबिलिटी, यानी कि प्रचुर मात्रा में कोयले की उपलब्धता, वहाँ जो है वहाँ पर प्रचुर मात्रा में कोयले की उपलब्धता है इसलिए। एंड थर्ड है position of Liverpool, Liverpool in the Atlantic trade zone, ठीक है। क्या कह रहे हैं? अटलांटिक व्यापार क्षेत्र में लिवरपूल की स्थिति। ये तीन फैक्टर हैं, ठीक है। इन, इन फैक्टर्स के कारण लंकाशायर सूती वस्त्र का उद्योग का स्थान अनुकूल, वहाँ का जो फैक्टर है वहाँ अनुकूल है किसके लिए? लंकाशायर सूती वस्त्र उद्योग के लिए। Okay okay the next question है, क्वेश्चन क्या है? कैलिफोर्निया में सिलिकॉन वैली की हाईटेक फर्मों के स्थानीकरण में कौन सा कारक सबसे अधिक प्रभावशाली है? ठीक है, क्या है? Which one of the following factor most dominates in the locational location location of hitech firms of Silicon Valley in California. तो जो कैलिफोर्निया में जो सिलिकॉन वैली है उसकी जो हाईटेक फर्मों के स्थानीकरण में कौन सा कारक सबसे अधिक प्रभावशाली है? तो कौन सा कारक है? तो वो है एग्लोमेरेशन इकोनॉमी, ठीक है, यानी कि समूह अर्थव्यवस्था। जो एग्लोमेरेशन इकोनॉमी है, समूह अर्थव्यवस्था है, वहाँ वो जो ये जो है सिलिकॉन वैली के हाईटेक फर्मों के स्थानीकरण में सबसे ज़्यादा प्रभावशाली कारक है। नोट कर लेना। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि कौन सा समुद्री मार्ग विश्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और व्यस्तम मार्ग है? क्या कह रहा है, जो कौन सा समुद्री मार्ग है जो विश्व का, वर्ल्ड का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और व्यस्तम मार्ग है? Which of the following ocean route is the most important and busiest route in the world, ठीक है, यानी कि विश्व का, वर्ल्ड का वो कौन सा ओशन रूट है जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट, सर्वाधिक महत्वपूर्ण एंड बिजिस्ट रूट, यानी कि सबसे व्यस्तम मार्ग है, तो वो कौन सा है? तो यह है नॉर्थ अटलांटिक रूट, यानी कि उत्तर अटलांटिक मार्ग। ये जो नॉर्थ अटलांटिक रूट है, ये समुद्री मार्ग जो है ये विश्व का सबसे महत्वपूर्ण, ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट एंड बिजिस्ट, ठीक है, व्यस्तम मार्ग है। नोट कर लेना। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, धारणीय विकास की अवधारणा सिद्धांत पर आधारित है। क्या कह रहा है? The concept of sustainable development rest on the following principles, ठीक है। The concept of sustainable development rest on the following principles. धारणीय विकास की अवधारणा सिद्धांत पर आधारित, तो किस सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है inter generation, inter generation transform इंटर जनरेशन ट्रांसफरेबिलिटी यानी कि अंतःपीढ़ी हस्तांतरणीयता, ठीक है। एंड है सोशल जस्टिस यानी कि सामाजिक मार्ग, एंड लास्ट है ट्रांसफर फॉर्निटीज रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि पार सीमा जिम्मेदारी। ये जो है, ये जो प्रिंसिपल्स है ये धारणीय विकास की अवधारणा के सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है। फर्स्ट क्या है इंटर जनरेशन ट्रांसफरेबिलिटी, सेकंड है सोशल जस्टिस एंड थर्ड है ट्रांसफर, अ, फ्रंटीज रिस्पॉन्सिबिलिटी, अंतःपीढ़ी हस्तांतरणीयता, सामाजिक न्याय एंड पार सीमा जिम्मेदारी। ये जो है ये, ये तीनों धारणीय विकास की अवधारणा सिद्धांत पर आधारित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो क्या कह रहा है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रम-, प्रथमतः किसके लिए प्रारंभ किए गए? जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम है वो प्रथमतः किसके लिए प्रारंभ किए गए? The community development programme was initiated, uh, primary to, तो ये किसके लिए अ, स्टार्ट किए गए थे? तो किसके लिए किए गए थे? तो इसका आंसर क्या होगा? सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है ये किसके लिए प्रारंभ किए गए थे, किसके लिए इसकी शुरुआत की गई थी? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है स्वयं सहायता द्वारा गांवों के समग्र विकास के करने, ठीक है, स्वयं सहायता द्वारा गांवों के समग्र विकास करने, bring out overall development of the villages through self help, ठीक है, यानी कि जो स्वयं सहायता दु-, अ, सेल्फ हेल्प के जरिए, अ, गांवों का, अ, समग्र विकास करने के लिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरुआत किया गया था। और ये कब शुरुआत किया गया था? तो ये 2 अक्टूबर 1952, ठीक है, 2 अक्टूबर 1952 को सामुदायिक विकास कार्यक्रम द कम्युनिटी डेवलपमेंट, अ, प्रोग्राम को शुरू स्टार्ट किया गया था। ओके, नोट कर लेना कि कब शुरुआत किया गया था, तो ये डेट वेरी इंपॉर्टेंट है कि कब शुरुआत किया गया था सामुदायिक विकास कार्यक्रम, तो ये 2 अक्टूबर 1952 को किया गया था, नोट कर लेना। हाँ जी, द नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रादेशिक नियोजन का दार्शनिक आधार किसने प्रस्तुत किया? Who laid the philosophy, uh, philosophical basic basis of regional planning? जो प्रादेशिक नियोजन है उसका जो दार्शनिक आधार किसने प्रस्तुत किया? तो ये इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है बेंटन मैके, ठीक है, जो बेंटन मैके है उन्होंने, अ, जो पारदे-, प्रादेशिक नियोजन है उसका दार्शनिक आधार प्रस्तुत किया। तो किसने किया था ये? बेंटन मैके ने किया था। तो आज के क्वेश्चन यही खत्म होते हैं। होप्स आपको क्ला-, अ, क्वेश्चंस अच्छे लगे हो। अगर आपको, अ, ये क्वेश्चंस अच्छे लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you watching my video. Take care everyone.